कांग्रेस के वरिष्ठ नेता Salman Khurshid जी इस वक्त हमारे साथ हैं। सर, कुछ दिन पहले जब ईडी को, ईडी का समन राहुल जी को गया था तो कांग्रेस के सभी नेता सड़कों पर उतरे थे। उन्होंने उसको भी कहा था कि सत्याग्रह है। आज आप लोग अग्नि agnipath yojana के विरोध में उतरे हैं, उसको भी आप सत्याग्रह का नाम दे रहे तो सत्याग्रह के मायने कहीं ना कहीं बदलते हुए नजर आ रहे हैं, क्या कुछ कहेंगे?
सत्याग्रह के मायने नहीं बदलते हैं। सत्याग्रह सत्य से संबंधित है। जब भी आप सत्य के लिए खड़े होंगे, जब भी आप किसी का विरोध करेंगे, क्योंकि वो सत्य के साथ नहीं है, वो सत्याग्रह होगा। और सच्चे मन से करेंगे, वो सत्याग्रह होगा। विषय कोई भी हो, विषय कोई भी हो, वो सत्याग्रह होगा। एक बच्चा अगर अपनी माँ से नाराज होगा और नाराज होकर बैठ जाए और कहेगा मैं खाना नहीं खाऊंगा, वो भी सत्याग्रह है, वो भी सत्याग्रह है। हमें ये जानना चाहिए कि सत्याग्रह हमारे राष्ट्र जीवन में कितना महत्वपूर्ण एक विषय है, ये हमें जानना चाहिए। इसलिए क्योंकि सत्याग्रह जुड़ा हुआ है लोकतंत्र से, डेमोक्रेसी से। डेमोक्रेसी में अपनी बात कहने के लिए हर एक को एक मौका मिलना चाहिए। वो ही मौका, वही मौका जब आप इकट्ठे होकर, एकत्रित होकर एक विशेष, एक विशेष भावना से जब वो अपनी बात कहते हैं तो वो सत्याग्रह होता है। और सत्य की हमेशा जीत होती है। सत्य, सत्य में जय, जयते हम जानते हैं ना, तो इसलिए सत्याग्रह
सर, आप ही की पार्टी के नेता हैं मनीष तिवारी जी, वो तो agnipath yojana का समर्थन कर रहे हैं।
बात है ना, अच्छी बात है। अगर ऐसा ना होता तो आप कहते डिक्टेटोरियल है ये पार्टी, एक सब, एक, एक ने कह दिया, सबने मान लिया। हमारे यहाँ चर्चा होती है, तो अगर मनीष तिवारी चर्चा करना चाहते हैं और कुछ कहना चाहते हैं तो अच्छी बात है। उसमें
आप क्यों विरोध में आए हैं सर? आपको क्या योजना में खामी नजर आती है?
मुझे खामी ये आती है कि अगर मैं आपसे कहता कि आप सिर्फ चार साल के लिए काम करेंगे अपने, अपने चैनल पर, तो आप शायद वो नौकरी ना लेती। तो अगर कोई चार साल के लिए पूरा जीवन देकर चार साल के लिए, और उस चार साल में वो अपना जीवन खो भी सकता है, उसको सिर्फ आप चार साल के लिए रख रहे हैं तो ये सही है। अच्छा, अगर उसको सही लगता है तो वो चला जाए, लेकिन जब उसको सही नहीं लग रहा है तो मैं कैसे कह दूं ये सही है? बड़ा सिंपल है। और जो आदमी चीफ ऑफ स्टाफ रह चुका है वो कह रहा है कि ये सही नहीं है, तो मैं कैसे कह दूं कि चीफ ऑफ स्टाफ को जानता नहीं फौज के बारे में? तो मैं तो ये कह रहा हूं,
कई सारे आर्मी के जो पूर्व ऑफिसर्स रहे हैं वो इसका समर्थन भी कर रहे हैं, लोगों को वो समझाने की कोशिश भी कर रहे हैं कि इसमें बहुत फॉल्ट्स नहीं है, इसको समझाया ठीक से नहीं जा रहा है। कई सारे हमारे पास ऐसे एम्बेसडर।
समझा दें, वो समझा दें कि समझाया नहीं जा रहा, तो समझाया नहीं जा रहा ठीक से, ये भी किसकी गलती है? वो कांग्रेस की गलती है कि पार्टी की, भारतीय जनता पार्टी की गलती है?
साथ ही सर ये भी कहा जा रहा है कि जो हिंसा है उसके लिए कांग्रेस जिम्मेदार है, ये अमित मालवीय ने कहा है। इस आरोप का आप कैसे देखते हैं?
ये ना हिंसा, यहाँ, यहाँ हिंसा दिख रही है। अमित मालवीय को बुला लीजिए और कहिए यहाँ पे कितनी हिंसा हो रही है देख लीजिए। शांतिपूर्वक यहाँ बैठे हैं तो हमसे कहा जा रहा है कि आप हिंसा कर रहे हैं। हिंसा करेंगे तो कहा जाएगा देखो कितने, कितने शांतिपूर्वक कर रहे हैं। ये क्या बात है? किस तरह का, किस तरह की चर्चा है इस देश में? जरा खुलकर सच्चाई से चर्चा करनी चाहिए, सत्याग्रह से डरना नहीं चाहिए।
सत्याग्रह का स्वागत करना चाहिए कि सत्याग्रह ही आपको सही रास्ता दिखाता।
तो झारखंड में आप ही के जो विधायक हैं वो कह रहे हैं कि agnipath मुद्दे को लेकर जो पूरा मुद्दा है ये खून से लथपथ होगा, फेल होगा agnipath का पूरा योजना, इसको आप किस तरीके से देखते हैं जो भाषा इस्तेमाल की जा रही है?
कि शब्दावली, आप मुझसे मेरी भाषा की बात करिए ना, आप औरों की भाषा की बात मत करिए।
देखिए Salman Khurshid जी, अब से कुछ देर में कांग्रेस का प्रदर्शन जो है वो जंतर मंतर पर शुरू होने जा रहा है। तस्वीरें आप देख रहे हैं दिल्ली के जंतर मंतर पर। फिलहाल जो पूरा इलाका है वो छावनी में तब्दील हो चुका है। सीआरपीएफ, आरपीएफ के जवान, साथ में दिल्ली पुलिस भारी संख्या में यहाँ पर पहुंच गए हैं। agnipath योजना के खिलाफ ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बड़ा प्रदर्शन आज होने जा रहा है। तमाम कांग्रेस के बड़े नेता आपसे कुछ देर में पहुंच रहे हैं और ये प्रदर्शन फिलहाल किस ऊंचाई पर जाता है ये देखने को मिलेगा। कैमरा पर्सन हेमंत सूद के साथ जातिका सिंह, एबीपी न्यूज, दिल्ली।